नमस्कार दोस्तों, एनडीए में टूट, कुशवाहा के इस्तीफे का कोई भी असर नहीं पड़ेगा बीजेपी पर, ये चीज कही बीजेपी ने। बिहार में एनडीए टूट गई है। आखिरकार rlsp अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा ने एनडीए और मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया है। सीट बंटवारे को लेकर नाराज चल रहे कुशवाहा ने इस्तीफा देने के बाद कहा कि पीएम नरेंद्र मोदी लोगों की उम्मीदों पर खड़े नहीं उतरे हैं। इसके साथ ही उन्होंने बिहार की नीतीश कुमार की सरकार पर भी जमकर उनको कोसा और बहुत सारे आरोप लगाए। अब बीजेपी ने कुशवाहा पर पलटवार किया है। बीजेपी प्रवक्ता निखिल आनंद ने कहा कि राजनीति धीरज का विषय है और जब मनुष्य धैर्य खोता है तो उसका विवेक मर जाता है। उपेंद्र कुशवाहा ने जो सवाल उठाए हैं वो बेबुनियाद हैं। एनडीए ने धरातल पर क्रांतिकारी काम किया है। निखिल आनंद ने कहा कि बिहार में नीतीश कुमार के नेतृत्व में सरकार ने सोशल जस्टिस के क्षेत्र में काफी अच्छा काम किया है। बीजेपी ने लोकतांत्रिक तरीके से एनडीए के घटक दलों के साथ गाड़ी आगे बढ़ाई है। पीएम नरेंद्र मोदी ने साढ़े चार सालों में कुशल नेतृत्व दिया है। उपेंद्र कुशवाहा साढ़े चार साल की सरकार में हमारे सहयोगी रहे हैं, इसलिए अब उन्हें इस पर सवाल उठाने का अधिकार नहीं है। बीजेपी प्रवक्ता ने कहा कि कुशवाहा तेजस्वी यादव का झंडा झोला उठाना चाहते हैं। कुशवाहा ने एनडीए के साढ़े चार सालों के काम पर उंगली उठाकर अपनी जो क्रेडिबिलिटी है उसका सवालों में अपने आप को ला दिया है। उनके एनडीए में जाने से बहुत सारे चीजें उथल-पुथल हो गई हैं और बिहार की जो राजनीति है वो उसमें भूचाल आ चुका है। तो उपेंद्र कुशवाहा के इस पूरा जो उन्होंने ये कदम उठाया है सिर्फ अपने स्वार्थ के लिए, तो इसको लेकर ऐसे क्यास लगाए जा रहे हैं कि वो जल्द ही महागठबंधन का हिस्सा बन सकते हैं और गठबंधन में शामिल हो सकते हैं और विपक्षी दल के साथ मिल सकते हैं और उनके साथ मिलकर विपक्षी एकजुटता करके वो मोदी का सामना करेंगे और मोदी के सामने एक चुनौती बनकर सामने खड़े हो जाएंगे। तो ऐसा जो उनका करना है वो उनको बिल्कुल भी शोभा नहीं देता है और ये चीज उनके लिए कितनी ज्यादा लाभकारी साबित होती है ये आने वाला वक्त बताएगा। क्योंकि जैसे कि आप जानते हैं कि 2019 का जो चुनाव का माहौल है वो अब शुरू हो जाएगा, तो देखा जाएगा कि जो ये विधानसभा के नतीजे आएंगे ये किसके पक्ष में होंगे और कौन इसके खिलाफ में होंगे और ये जो एकजुटता होगी विपक्ष की ये मोदी को कितनी ज्यादा भारी पड़ने वाली है और इसकी जो इसका जो चक्रव्यूह बनेगा मोदी के खिलाफ उसको वो उसका कैसे सामना करते हैं मोदी और शाह मिलकर, ऐसे बहुत सारे सवाल जनता के मन में हैं। तो देखेंगे कि 2019 में विपक्षी एकता जीतती है या फिर मोदी शाह की रणनीतियां। तो ये बहुत बड़ा सवाल सामने आया है जिसका जवाब लेकर हम जल्द ही आपके सामने आएंगे। Thank you so much, keep watching Todez for more news. Channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें, इसके साथ साथ Todez की ऐप को जरूर डाउनलोड करें। आप हमारे सारे शोज और प्रोग्राम्स यूट्यूब चैनल पर भी देख सकते हैं।